साथियों नवस्कार दोस्तों देखिए अभी कुछ दिन पहले गाउंचनावली से ब्लॉक समीती मेंबर राजकुमार सेनियूर गूगा ने एक अपने सदन के अंदर एक परस्ताब रखाता के 26 गाउं को जो नगर निगम अपने में शामिल करना चाती है इसका सदन में खुल परस्ताब पास किया था एक मत से तो कल मैंने बीडीपी ओफिस पंचाय समीती का जो दबतर है परदीप कुमार जी ने यह रेजूलेशन जो था वो मुझे दे दिया है पास कर दिया है तो मैं भाई गोगा का और इनकी समस्त जो पंचाय समीती की जो पूरी इनके सभी साती है और खासकर जो चेर्मेर है गीता हुड़ा जी का मैं तहे दिल से और 26 गाओं की तरफ से इन दोनों भाईयों का और मेंजी जो हमारी गीता हुड़ा जी है उनका तहे दिल से मैं धन्यवाद करता हूं और इस लड़ाई को हम मजबूती के और बढ़ रहे हैं क्योंकि हमार का दिल शेर इंसान है सबसे पहले भाई ने वाज उठाई थी और लिखत में यह मिला है तो मैं भाई राजू और गोगा का दिल से धन्यवाद करता हूं है दन्यवाद जस्वंत भाई आपका भी और आपका भी बहुत बहुत दन्यवाद कि आप भी जुवाओं के साथ इस मुईम में लगे हुए हो क्योंकि छब्विस गाउं अगर नगर में जाते हैं तो सब कही नुक्सान होगा तो इस मुईम में सबसे पहले माईपाल आरे अपके साथ हम एक जुट होकर इस लड़ाई में लड़ेंगे साथ और जहां भी अमल जो पड़ेगे हम आपके साथ है जोस्तों देखिए मैं एक बात कहना चाहूंगा जिस जिंदा दिली से भाई राजकुमार ने सदन के अंदर ये अपना प्रस्ताव रखाता और सब सम्मति से पास हुआ मेरी सबी सरपंचों से भी अनरोध है कि वो भी थोड़ी सी ताकत दिखाए जैसे अपने मैपाल जी ने रेजुलेशन पास कर दिया है भाई बात करें हम अपना सरूरपुर की वहां के सरपंच साब ने पास कर दिया भी साउप्रा के भी कर रहे गाउचनागली के भी सौंबार को ग्राम सभागी मीटिंग हो उसमें पास होने वाला है नगला जोग्यान की हम बात करें खेडी तो बहुत सारे सरपंच आ गया रहे लेकिन कुछ ऐसे सरपंच है जो थोड़ा सा पता नहीं किस बात से रहे दो महीने रह गया है कम से कम आपके गाउं की बात है इसको नरक बनने से बचा लिजे जिस तरीके से मैं फिर क्याता हूं भाई ने थोड़ी सी हिम्मत दिखाई है आप भी हिम्मत दिखाएं सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हम मजबूती के साथ ये लड़ाई लड़ेंगे और जीतेंगे भी आप सब अपनी एव जुटता बनाए रखें जैहिंग जै भारत जै कामबस्ती